नमस्कार दोस्तों मैं स्वागत कर रही हूँ आपका आपके अपने चानल इंडियन हेल्थ टिप्स फर यू में सरसों का तेल सबीयों से हिंदुस्तान के ज्यादतर घरों में इस्तमाल किया जाता रहा है इसे खाना बनाने से लेकर पूजा पाठ तक कई रूप में इस्तमाल किया जाता है सरसों का तेल सेहत और सुनदर्ता दोनों के हिलिए बहुत फायदेमंद है इस तेल में कई ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो दर्द नाशक का भी काम करते हैं जोडों का दर्द हो या फिर कान का दर्द सरसों का तेल एक उशदी की तरह काम करता है चलिए जानते हैं सरसों के तेल के और भी क्या-क्या फायदे हैं सरसों के तेल में भरपूर मात्रा में मोनो-saturated fatty acid पाय जाते हैं जो शरीर से blood cholesterol को खत्म करने में मददगार होते हैं। साथ ही सरसों का तेल blood circulation को सही बनाए रखने में कारगर साबित होता है। एक study में ये बात साबित होती हैं कि दिल को सिहत मंद बनाए रखने के लिए सरसों का तेल बहुत लाबकारी होता है। सरसों के तेल में anti-bacterial और anti-fungal गुण पाए जाते हैं। सरसों का तेल खाना बनाने के लिए तो इस्तमाल किया ही जाता है। इसके साथ ही इसे skin पर bacteria के कारण हुए infection की जगह पर भी लगाया जा सकता है। इससे bacterial infection खत्म हो जाता है। एक स्टडी के हिसाब से सरसों का तेल दांदों के bacterial infection को भी दूर करने में बहुत कारगर साबित होता है। सरसों के तेल में बना खाना अच्छी तरह से हजम हो जाता है। ये लीवर के लिए भी बहुत फाइदे मन्द है। ये शरीर में digestive enzymes का स्तर बढ़ा कर पाचन क्रिया को दुरुस्त बनाता है। ये शरीर से toxins को निकालने में भी मददगार साबित होता है। सरसों के तेल में मौझूद vitamin E और polyunsaturated fatty acids हमारी स्किन को खुबसूरत बनाने के साथ साथ ये बालों के लिए भी बहुत लाबदायक होता है। ये स्किन और बालों दोनों को कोमल बनाने का काम करता है। रोजाना सरसों के तेल में बना खाना खाने से सकिन और बाल दोनों free radicals और ultra-voilet rays से सुरक्षित रहते हैं। सरसों के तेल को बालों में लगाने से भी बाल घने और लंबे बनते हैं। जुकाम और खासी में सरसों के तेल का सेवन काफी फायदेमन होता है। सरदी लगने पर सरसों के तेल को हलका गुन-गुना करके सीने पर मालिश करने से भी आराम मिलता है। इसके अलावा आप सरसों के तेल की कुछ बुंदों को गरम पानी में मिला कर स्टीम भी ले सकते हैं इससे गले में मौझूद बलगम निकल जाता है और सर्दी जुकाम से भी राहत मिलती है तो दोस्तों क्या आप सर्सों के तेल के बारे में इतनी फाइदेमन चीजों के बारे में जानते थे अगर आपको सरसों के तेल के बारे में और भी कोई इंट्रिस्टिंग बातें पता हैं तो हमें कॉमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं अगर आपको हमारे विडियो पसंद आए तो लाइक, कॉमेंट और शेर ज़रूर करें